यूट्यूबर एलविश यादव को नोएडा पुलिस ने गिरफ्तार किया है। पुलिस ने उन्हें रविवार को पूछताछ के लिए बुलाया था। पुलिस ने सांप के जहर की तस्करी के मामले में यह कार्रवाई की है। पिछले साल नोएडा पुलिस ने सेक्टर उनतालीस में एफआईआर दर्ज की थी। आज एलविश यादव को पूछताछ के लिए बुलाया गया था, जिसके बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। पीपल फॉर एनिमल के सदस्य गौरव गुप्ता ने 2 नवंबर 2023 को सेक्टर 51 में एक स्टिंग किया था। मौके पर दिल्ली के चार सपेरों और एक अन्य को पुलिस ने रंगे हाथ पकड़ा था। इनके कब्जे से नौ सांप बरामद हुए थे। इनमें पांच कोबरा, एक अजगर, दो दुमुही सांप और एक घोड़ा पछाड़ शामिल थे। एक डिब्बी में 20 एमएल स्नेक वेनम मिला था। पुलिस ने गौरव गुप्ता की शिकायत पर एलविश यादव समेत छह लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की थी। साथ ही बरामद सांप का मेडिकल परीक्षण वन विभाग से कराया गया था तो यह सामने आया था कि सांपों की विषग्रंथि निकाली जा चुकी थीं। फिर दो कोबरा सपेरों को रिमांड पर लेकर, जो कि पुलिस ने फरीदाबाद से बरामद किए थे। पीएफआई के गौरव गुप्ता का आरोप था कि एलविश यादव सांपों के साथ वीडियो भी शूट करवाता है। एलविश यादव हाल ही में सागर ठाकुर उर्फ मैक्सटर्न के साथ मारपीट को लेकर चर्चा में आ गए थे। उनका एक वीडियो वायरल हुआ था, जिसमें वो मैक्सटर्न को मारते पीटते दिखाई दे रहे थे। मामले में गुरुग्राम के सेक्टर तिरपन थाने में एलविश के खिलाफ केस दर्ज भी किया गया। मैक्सटर्न ने एलविश पर जान से मारने की धमकी सहित कई गंभीर आरोप लगाए थे।